नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है शिखा गुप्ता और आज हम लोग कक्षा छः की वसंत की पाठ्य पुस्तक से उसका पहला पाठ वह चिड़िया है जो के प्रश्न उत्तर हल करेंगे। बच्चों, आप इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई है उसे ज़रूर देखिएगा। उस पूरी वीडियो में मैंने इस पूरी कविता का अर्थ आपको डिटेल में समझाया है, उसे आप देखना मत भूलिएगा। तो चलिए अब हम लोग अभ्यास कार्य की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न हमारा कविता से है। कविता पढ़कर तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है उस चित्र को कागज़ पर बनाओ। तो बच्चों, जब मैंने आपको कविता पढ़ाई थी तो आपके मन में ज़रूर ना कोई ना कोई चित्र चिड़िया का ज़रूर मन में आ रहा होगा। आप उसी चित्र को अपने कॉपी पर ड्रॉ करिएगा। जैसे कि चिड़िया जो थी छोटी थी, उसके नीले पंख थे, वह पेड़ पे बैठ के गाना गा रही थी, वह मुँह बोली थी, वह नदी से पानी पी रही थी या नदी के ऊपर उड़ रही थी। ऐसा जो भी चित्र आपके मन में आ रहा है आप उसे अपने कॉपी पर ड्रॉ करिएगा। तो चलिए अब हम लोग दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है? तुम्हें कविता का कोई और शीर्षक देना हो तो तुम क्या शीर्षक देना चाहोगे? उपयुक्त शीर्षक सोचकर लिखिए। बच्चों, आपने जैसे मैंने आपको कविता पढ़ाई थी तो आप बताओ कि आप क्या शीर्षक इस कविता को दे सकते हो। जैसे कि आप छोटी चिड़िया शीर्षक दे सकते हो, मुंह बोली चिड़िया शीर्षक दे सकते हो, नीले पंखों वाली चिड़िया शीर्षक दे सकते हो, संघर्षी चिड़िया, ऐसा कोई भी शीर्षक जो आपको अच्छा लगता हो आप इस कविता को दे सकते हो। तो चलिए अब हम लोग प्रश्न थ्री की ओर बढ़ते हैं। इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। तो बच्चों बताओ, आपको क्या लगता है चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है? मैंने आपको कविता में सब कुछ बताया था। कवि कविता में मैंने आपको बताया था चिड़िया को जुंडी के दाने बहुत अच्छे लगते हैं। जुंडी के दाने क्या होते हैं? जुंडी के दाने मतलब कच्चे अनाज जिसमें दूध भरा होता है, वो चिड़िया को बहुत पसंद है। और चिड़िया को क्या अच्छा लगता है? चिड़िया को नदियाँ बहुत अच्छी लगती हैं, चिड़िया को जंगल में बहुत अच्छा लगता है, चिड़िया को घने वन बहुत पसंद हैं, उसे गीत गाना अच्छा लगता है, उसे एकांत में रहना अच्छा लगता है। तो बच्चों, आपको यही सब अपने प्रश्न तीन के उत्तर में लिखना होगा। तो चलिए अब हम लोग प्रश्न चार की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न चार हमें क्या कहता है? आशा स्पष्ट करो। बच्चों, हमें इस पंक्ति का अर्थ लिखना है। तो पहली पंक्ति हमें क्या दी गई है? रस उड़ेल कर गा लेती है। रस उड़ेल कर गा लेती है। इससे बताओ आप क्या समझते हो? इस पंक्ति से हम ये समझते हैं कि चिड़िया खुश होकर गाने लगती है, उसके गाने में बहुत मिठास है। ऐसा लगता है जैसे उसने पूरे वातावरण में रस उड़ेल कर दिया हो, पूरा वातावरण कैसा हो गया हो? रसमय हो गया हो। चलिए अब हम लोग दूसरी पंक्ति की ओर बढ़ते हैं।
चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। तो इस पंक्ति से क्या हम समझते हैं? इस पंक्ति से हम ये समझते हैं कि चिड़िया बहुत साहसी है। वो उफनती नदी के बीचों बीच जाकर वहाँ से अपने चोंच में पानी की बूंदें भर लाती है। चिड़िया ऐसे ही नदी से जनकड़ होकर अपना प्यास नहीं बुझाती, वह पहले उफनती नदी का मन टटोलती है, उसकी इच्छा का भी ध्यान रखती है और अंत में अपनी कार्य कुशलता से जल के बीच स्थित मोती के बूंदे ले आती है। तो बच्चों, यही आशा है इन पंक्ति का जो मैंने आपको बताया है, आपको एज it is copy में नोट करना है। तो चलिए अब हम लोग प्रश्न पाँच की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा प्रश्न क्या कहता है? इसमें हमें बच्चों, इन प्रश्नों में हमें अपना अनुमान और कल्पना लगाना होगा। मतलब हमें अपनी सोच, हम क्या सोचते हैं इस बारे में हमें लिखना होगा। तो पहला प्रश्न हमें क्या दिया है? कवि ने नीली चिड़िया का नाम नहीं बताया है, वह कौन सी चिड़िया रही होगी? इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए पक्षी विज्ञानी सलीम अली की पुस्तक भारतीय पक्षी देखो। इनमें ऐसे पक्षी भी शामिल हैं जो जाड़े में एशिया के उत्तरी भाग और अन्य ठंडे देशों से भारत आते हैं और उनकी पुस्तक को देखकर तुम अनुमान लगा सकते हो कि इस कविता में वर्णित नीली चिड़िया शायद इनमें से कोई एक रही होगी। नीलकंठ, छोटी किलकिला, कबूतर या बड़ा पतरंगा। इस कविता में जब हम मैंने आपको पढ़ाया था, आपको क्या पता चला था? आपको ये पता चला था कि चिड़िया कैसी है। चिड़िया का आधे से ज़्यादा भाग नीला है और वह बहुत मधुर आवाज़ में गाना गाती है, बहुत मीठी आवाज़ में गाना गाती है। तो ये सारे जो गुण होते हैं बच्चों, ये सारे गुण हमें किस पक्षी में पाए जाते हैं? नीलकंठ में पाए जाते हैं। और नीलकंठ चिड़िया कहाँ? ठंडे भागों, ठंडे देशों में रहती है, ठंडे भागों में, भारत के देशों में रहती है। तो इसका उत्तर क्या होगा? नीलकंठ। तो चलिए अब हम लोग दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नीचे कुछ पक्षियों के नाम दिए गए हैं, उनमें यदि कोई पक्षी एक से अधिक रंग का हो तो लिखो कि उसके किस हिस्से का रंग कैसा है। जैसे तोते की चोंच लाल है और शरीर हरा रंग है, मैना, कौवा, बत्तख और कबूतर। तो हमें बच्चों इन पक्षियों के रंगों के बारे में लिखना है, इनके शरीर में कौन-कौन सा रंग पाया जाता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम मैना के बारे में देखते हैं। बच्चों कविता मैना कैसी होती? मैना खैरे रंग की चिड़िया होती है। उसका सिर, गर्दन, पूंछ और वह सीना काला रंग का होता है और उसकी पूंछ सफ़ेद होती है। और कौवा, कौवा का रंग काला होता है। बच्चों कौवा का पूरा रंग काला होता है, काले रंग का होता है वो। इसके पंख कहीं कहीं गहरे व कहीं कहीं हल्के काले होते हैं।
बच्चों, आपने बत्तख तो देखी होगी ना? बत्तख आपने देखी होगी, आप लोग जू जाते हो, वहाँ पे बत्तख बहुत मिलेंगी आपको। तो बच्चों, बत्तख का रंग कैसा होता है? बत्तख की चोंच व पाँव हल्के पीले रंग के होते हैं व उसका पूरा शरीर सफ़ेद पंखों से ढका होता है तो बत्तख सफ़ेद रंग की होती है। अब बताओ बच्चों, कबूतर कैसा होता है? कबूतर का रंग कैसा होता है? बच्चों, कबूतर स्लेटी रंग का होता है, उसकी आंखें लाल होती हैं, उसके पाँव गुलाबी रंग के होते हैं, उसकी गर्दन पर हल्का काला व सतरंगी रंग की झलक दिखाई देती है। तो बच्चों, अब हमने सारे पक्षी के रंग के बारे में यहाँ पे लिख लिया है, ठीक है? अब हम लोग दूसरे नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो कविता का हर कविता का हर बंद वह चिड़िया जो से शुरू होता है और मुझे बहुत प्यार है पर ख़त्म होता है, तुम ही इन पंक्तियों का प्रयोग करते हुए अपनी कल्पना से कविता में कुछ नए बंद जोड़ो। तो बच्चों, हमें आ, कविता में कुछ नए बंद जोड़ने हैं, मतलब नए पंक्तियाँ ऐड करनी है, जिसकी शुरुआत में veh chiyda jo हो लिखा और उसके अंत में क्या हो, उसके अंत में मुझे बहुत प्यार है लाइन जुड़ी हो, ठीक है? तो क्या लिख सकते हैं? जैसे veh chiyda jo उड़ती है, मुझे उड़ना बेशुमार है, देखना हर एक गांव है, बनाने मित्र हजार है, मुझे अपने अस्तित्व से बहुत प्यार है। ऐसी कोई भी पंक्ति जो आप बना सकते हो, आप लिख सकते हो। यहाँ पे मैंने और भी पंक्ति आपको दी है, जैसे कि veh chiyda jo चीची करके सबका मन बहलाती है, नील गगन की सीमा पाने पंख पसारे उड़ जाती है, अपना घर बनाने के लिए घास के तिनके लाती है, वह परिश्रमी चिड़िया सबको परिश्रम का पाठ सिखाती है। ठीक है ना बच्चों? अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तुम भी ऐसी कल्पना कर सकते हो कि वह फूल का पौधा जो पीली पंखुड़ियाँ वाला महक रहा है मैं हूँ, उसकी विशेषता मुझमें है। फूल के बदले वह कोई दूसरी चीज़ भी हो सकती है जिसकी विशेषताओं को गिनाते हुए तुम उसी चीज़ से अपनी समानता बता सकते हो। ऐसी कल्पना के आधार पर कुछ पंक्तियाँ लिखो। तो बच्चों, इसमें हमें क्या करना है, हमें कोई भी ऐसी चीज़ चुननी है आपको लगता है जिसके उस जैसे उस चीज़ के गुण हैं वैसे ही गुण आपके अंदर हो, तो हमें ऐसा कुछ पंक्तियाँ लिखनी है। जैसे कि मैंने यहाँ पे कुछ पंक्तियाँ आपको दी हैं। वह फूल का पौधा जो हवा में झूलता, आंगन में खड़ा मुस्कुरा रहा है, खुशबू अपनी फैला रहा है, पीली पंखुड़ियाँ वाला पौधा मैं हूँ, मुझे हवा से बहुत प्यार है। वह फूल का पौधा जो खिलता मुरझाता पर खुशबू से नाता सदा निभाता है, मुरझाने पर भी सुगंध ही देता, पीली पंखुड़ियाँ वाला वह पौधा मैं हूँ, मुझे महक से बहुत प्यार है। ऐसी ही पंक्तियाँ बच्चों आप भी बनाइए और उसे लिखिए। अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पंखों वाली चिड़िया, नीले पंखों वाली चिड़िया, ऊपर वाली दराज, सबसे ऊपर वाली दराज। यह रेखांकित शब्द विशेषण का काम कर रहे हैं। यह शब्द चिड़िया और दराज संज्ञाओं की विशेषता बता रहे हैं, अतः रेखांकित शब्द विशेषण है और चिड़िया दराज विशेष है।
यह वाला वाली जोड़कर बनने वाले कुछ और विशेषण दिए गए हैं। ऊपर दिए गए उन उदाहरणों की तरह इनके आगे एक एक विशेषण और जोड़ो। तो बच्चों, आपको पता है विशेषण क्या होता है और विशेष्य क्या होता है? विशेषण वो होता है बच्चों, जब जो शब्द या संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, ऐसे शब्दों को हम विशेषण बोलते हैं। जैसे कि सीता सुंदर है, सीता क्या है? सीता संज्ञा है। सीता कैसी है? सुंदर है। तो सुंदर क्या हो गया बच्चों? विशेषण हो गया। और संज्ञा जो है सीता, वो क्या हो गया? हमारे विशेष्य हो गई। तो ऐसे ही आपको विशेषण और आपको आगे यहाँ पे फिल करने हैं। मोर वाला बाग, मोर वाला बाग कैसा हो सकता है बच्चों? सुनहरा हो सकता है, मनोहर हो सकता है। तो सुनहरा मोर वाला बाग। पेड़ों वाला बाग, पेड़ों वाला बाग कैसा हो सकता है? घना हो सकता है, हरा भरा हो सकता है। वैसे ही हम लोग लिख सकते हैं हरे भरे पेड़ों वाला बाग। फूलों वाली क्यारियाँ, फूलों वाली क्यारियाँ कैसी हो सकती हैं? पीली हो सकती हैं, गुलाबी हो सकती हैं, सतरंगी हो सकती हैं। तो आप क्या लिख सकते हो विशेषण में? पीले फूलों वाली क्यारियाँ। तो पीले क्या हो गए? विशेषण। स्कूल वाला रास्ता, स्कूल वाला रास्ता क्या हो गया? लंबा स्कूल वाला रास्ता, एकांत स्कूल वाला रास्ता, ये क्या लंबा, एकांत, महात्मा गांधी, सब क्या हो गया? विशेषण। हंसने वाला बच्चा, हंसने वाला बच्चा कैसा, क्या ऐड कर सकते हो उसमें? मतलब अधिक हंसने वाला बच्चा, खुल के हंसने वाला बच्चा, दिल खोल कर हंसने वाला बच्चा, आप ये सब इस ब्लैंक में भर सकते हो। मूछों वाला आदमी, मूछों वाला आदमी, मूछें अधिक लंबी मूछों वाला आदमी, घनी मूछों वाला आदमी, काली मूछों वाला आदमी। तो घनी, काली, अधिक, ये क्या हो गए? विशेषण हो गए। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वह चिड़िया जूड़ी के दाने रुचि से खा लेती है, वह चिड़िया रेस उड़ेल कर गा लेती है। कविता की इन पंक्तियों में मोटे छापे वाले शब्दों को ध्यान से पढ़ो। पहले वाक्य में रुचि से खाने के ढंग की और दूसरे वाक्य में रस उड़ेल कर गाने के ढंग की विशेषता बता रहे हैं, अतः ये दोनों क्रिया विशेषण हैं। नीचे दिए गए वाक्यों में कार्य के ढंग या रीति से संबंधित क्रिया विशेषण शब्द छांटो। बच्चों, अब हमें जो हमें नीचे सारी सेंटेंस दिए गए हैं, वाक्य दिए गए हैं, उसमें हमें क्रिया विशेषण शब्द को ढूंढना है। तो पहले आपको जानना होगा कि क्रिया विशेषण क्या होता है। अब बताओ क्रिया विशेषण क्या होता है? क्रिया विशेषण, क्रिया मतलब कार्य, क्रिया मतलब कार्य, कोई काम को करना। और विशेषण मैंने अभी आपको बताया था कि किसी चीज़ की विशेषता बताना। तो जब हम लोग किसी कार्य की विशेषता को बताते हैं उसे हम उसे हम लोग क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण।
तो सोनाली जल्दी जल्दी मुंह में लड्डू ठूसने लगी। सोनाली के जल्दी, इसमें बच्चों जल्दी जल्दी क्या होगा? क्रिया विशेषण। वो किस गति से लड्डू ठूस रही है? जल्दी जल्दी। गेंद लुढ़कती हुई झाड़ियों में चली गई। गेंद लुढ़कती हुई झाड़ियों में चली गई। यहाँ पे लुढ़कती हुई क्या हो गया? क्रिया विशेषण। भूकंप के बाद जनजीवन धीरे धीरे सामान्य होने लगा। जनजीवन कैसे सामान्य होने लगा? धीरे धीरे। तो ये क्या हो गया? क्रिया विशेषण। कोई सफ़ेद सी चीज थप से आंगन में गिरी। कैसे गिरी? थप से। तो थप से क्या होगा? क्रिया विशेषण। टॉमी फुर्ती से चोर पर झपटा। टॉमी कैसे चोर पर झपटा? फुर्ती से। तो फुर्ती से कैसा हो गया? क्रिया विशेषण। तेजिंदर सहम कर कोने में बैठ गया। ते, तेजिंदर कैसे बैठ गया कोने में? सहम कर। तो सहम कर क्या हो गया? क्रिया विशेषण। आज अचानक ठंड बढ़ गई। आज कैसे ठंड बढ़ गई? अचानक। तो अचानक क्या होगा? क्रिया विशेषण। बच्चों, मैंने आपको आज कविता का पूरा अभ्यास कार्य पूरा करा दिया है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.